नमस्कार, मैं राकेश मोहन सिंह और आप सभी दर्शकों का मैं स्वागत करता हूँ अपने खास कार्यक्रम में। दर्शकों, देश का नाम रोशन करने वाले अंतर्राष्ट्रीय महिला पहलवानों ने जो जंग महिला शोषण के खिलाफ छेड़ी, उसमें उनकी लगातार अनदेखी होती रही। सरकार लगभग गूँगी बहरी बनकर पूरा तमाशा देखती रही। खेल मंत्री अनुराग ठाकुर खिलाड़ियों को आश्वासन देते रहे तो दूसरी तरफ BRIJBHUSHAN सत्ता के नशे में चूर होकर खिलाड़ियों के जख्मों को हरा करता रहा। भारतीय कुश्ती संघ के अध्यक्ष पद से BRIJBHUSHAN शरण सिंह को हटा तो दिया गया, लेकिन उसके ही करीबी को भारतीय कुश्ती संघ का अध्यक्ष भी बना दिया गया, जिसके बाद BRIJBHUSHAN शरण सिंह सत्ता के नशे में चूर होकर पहलवानों के संघर्ष पर अहंकार का तेजाब डालता हुआ दिखा, जिसके बाद sakshi malik ने कुश्ती से इस्तीफा दे दिया तो पुरुष रेसलर बजरंग पुनिया भी पद्मश्री लौटाने प्रधानमंत्री आवास पहुँच गए। उन्हें जब प्रधानमंत्री आवास घुसने नहीं दिया गया तो उन्होंने पद्मश्री को सड़क किनारे फुटपाथ पर ही सम्मान पूर्वक रख कर वह वहाँ से जाने लगे। लेकिन इस सबके बीच सरकार की भी भारी किरकिरी होने लगी और लोगों के इमोशन महिला पहलवानों और पहलवानों के साथ जुड़ गए, जिसके बाद खबर लिखे जाने तक सरकार ने एक ऐसा फैसला ले लिया है जिससे कि सरकार की बदनामी को थोड़ा सा ढका जा सके। वो फैसला और क्या कुछ हुआ अभी तक सब बताते हैं आपको। दोस्तों, भारतीय कुश्ती संघ के नए अध्यक्ष चुने गए थे sanjay singh, जिसके बाद BRIJBhushan शरण सिंह के बड़े ही घमंड वाला नारा हम सबको देखने को मिला, दबा दबदबा था, है और कायम रहेगा। जिस तरह की नारेबाजी BRIJBHUSHAN की तरफ से हुई, उसकी भाजपा के नारी वंदन सोच की और नारी वंदन सोच को ही कटघरे में खड़ा कर दिया गया, जिसके बाद अब खेल मंत्रालय ने फैसला किया कि भारतीय कुश्ती संघ की नए कार्यकारिणी को निलंबित करके नए अध्यक्ष को भी निलंबित कर दिया गया है। दोस्तों, किसान आंदोलन के जनता संघर्ष की कहानी तो हम सबके बीच जीवित है, यह दूसरी विजय कहानी है। जिस BRIJBHUSHAN के राजनीति शक्ति के आगे भाजपा लाचार दिख रही थी, लेकिन जैसे ही भाजपा को लगा कि BRIJBHUSHAN अब उन्हीं के लिए नासूर बन रहे हैं, तो भाजपा ने उस नासूर को खत्म करने की कोशिश शुरू कर दी है। लेकिन दोस्तों, अब इन फैसलों का क्या फायदा जब राजनीतिक विवशता ने इस देश के महान खिलाड़ी की बलि ले ली है। पहलवानों ने जिस तरह से फिर से भाजपा के खिलाफ मोर्चा खोला, सरकार कथित तौर पर पूरी तरह से हिल गई। पीएम मोदी का एक ट्वीट आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा कि किस तरह से देश के प्रधानमंत्री ने रक्षाबंधन के दिन sakshi malik को मुबारकबाद दी थी ब्रॉन्ज मेडल जीतने के लिए और कहा था कि आपने देश को गर्व, गर्व करने का मौका दिया है। लेकिन जब वही देश की बेटी रोती है और सरकार के ढीले रवैये की वजह से अपनी कुश्ती छोड़ देती है तो पीएम मोदी एक शब्द नहीं बोल पाते हैं। दर्शकों कहते हैं ना, सुख के साथी सब होते हैं, दुख का साथी ना कोई। जीते हुए लोगों से मिलने पर कहीं ना कहीं उनकी मेहनत का कुछ श्रेय पीएम मोदी भी ले लेते हैं, लेकिन बदनामी की चादर कौन ही ओढ़ता है। और जिसकी वजह से पीएम मोदी ने दूरी बना ली महल, महिला पहलवानों से और भाजपा और सरकार की तरफ से प्रतिनिधि नियुक्त कर दिया गया खेल मंत्रालय को। हालाँकि प्रक्रिया के तौर पर देखें तो खेल मंत्रालय ही इसके लिए सही जगह है बात करने के लिए भी और अपनी बात रखने के लिए भी। लेकिन पीएम मोदी का जिक्र इसलिए कि इस सरकार के कर्ता धर्ता है पीएम मोदी, एग्जीक्यूटिव मेंबर है पीएम मोदी, कैबिनेट के हेड है पीएम मोदी, इस देश की 140 करोड़ लोगों का नेतृत्व कर रहे हैं पीएम मोदी। इसलिए बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, महिला सशक्तिकरण, महिला सम्मान, महिला आत्मनिर्भरता, नारी शक्ति वंदन अधिनियम तक के रचयिता है पीएम मोदी, तो सवाल भी पीएम मोदी से ही होगा। वहीं दूसरी तरफ गूंगा पहलवान के नाम से फेमस वीरेंद्र सिंह ने भी अपना पद्मश्री लौटाने की बात कह दी है। दोस्तों, आप खुद ही सोचिए, जिस पहलवान ने ना अपने ऊपर गरीबी, लाचारी और विकलांगता हावी होने दी, वह पहलवान भी सरकार के ढुलमुल रवैये से इतना आहत हुआ कि उसने भी अपनी मेहनत के दम पर लिए पुरस्कार को लौटाने की बात कर दी। जिस तरह से BRIJBHUSHAN ने sanjay singh के जीतने पर नार-, नारेबाजी की, वह दिखा रहा था BRIJBHUSHAN किस तरह से सामंतवादी सोच से प्रभावित है, वह किस तरह से महिला पहलवानों के न्याय की लड़ाई को कमजोर करने की कोशिश कर रहे हैं। उनके नारी, उनकी नारेबाजी दिखा रही है कि भाजपा कितनी मजबूर और लाचार है उनके सामने। जिस तरह से BRIJBHUSHAN ने नारेबाजी की थी, उस पर ब-, बजरंग पुनिया ने भी कहा कि किस चीज का दबदबा है, किसको दबदबा दिखा रहे हैं वो। फेडरेशन खिलाड़ियों की सपोर्ट के लिए होती है, दबाव के लिए नहीं। सुनिए ये बाइट पहलवान बजरंग पुनिया की।
किस चीज़ का दबदबा है? किसको आप दबदबा दिखा रहे हैं?
क्या है तकब्बुर है उनका घमंड है?
तो ये वो फेडरेशन इसलिए चुनी जाती है कि वो खिलाड़ियों को सपोर्ट करे, दबाव के लिए नहीं। वो तो खुल के बोल रहे हैं।
आपने सुना बजरंग पुनिया की बाइट को। BRIJBHushan शरण सिंह जब ये नारेबाजी कर रहे थे तो वह भूल गए कि भले ही फेडरेशन में वह अपने राजनीतिक वर्चस्व के कारण दबदबा बना कर रख सकते हैं, लेकिन देश को मेडल और गर्व कराने का मौका तो यह खिलाड़ी ही देते हैं। आप याद कीजिए जब देश का कोई पहलवान किसी अंतर्राष्ट्रीय फ़ील्ड में या किसी अंतर्राष्ट्रीय मंच पर देश के लिए पदक जीतता है तो सबके बीच वन टू थ्री के डेजिग्नेशन में जब पहले नंबर पर तिरंगा ऊपर उठता है और जब देश का राष्ट्रगान अंतर्राष्ट्रीय पटलों पर बजता है तो ये क्षण भावुकता वाला क्षण होता है, ये विजय वाला क्षण होता है, ये दिखाने वाला क्षण होता है कि भारत का पुरुषार्थ विश्व के किसी भी देश से कम नहीं है। ये क्षण इस बात को स्थापित करता है कि भारत आज भी विश्व गुरु बनने की रेस में कायम है, जो तमगा विदेशी आक्रांताओं की वजह से इस देश से छिन गया था और जो नया तमगा देश के स्थापित देशों ने, विकसित देशों ने भारत को थर्ड वर्ल्ड का दे दिया था, भारत की, भारत जब अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर इस तरह के मेडल जीतता है तो वह दिखाता है कि भारत अभी भी विश्व गुरु बनने की क्षमता रख सकता है। इस पूरी कवायद में, पूरे निलंबन में WFI के निलंबित नवनियुक्त अध्यक्ष sanjay singh ने क्या कहा, वो भी सुनिए आप लोग।
है जिस तरीके से विवाद हो रहा इस समय खिलाड़ियों ने कर रखा है कुछ लोगों ने इस्तीफा दिया कुछ लोगों ने।
कोई खिलाड़ी विवाद नहीं कर रखा है। जो खिलाड़ी होगा वो आकर जाके अखाड़े में प्रैक्टिस कर रहा है, जिसको राजनीति करना है वो जाके राजनीति करे, उनका व्यक्तिगत मामला है, उस पर कोई टिप्पणी नहीं।
सांसद जी अध्यक्ष जी उन्होंने कहा है sakshi malik ने बजरंग पुनिया ने कि जो आप अध्यक्ष बने हैं वो एक डमी कैंडिडेट है आप एक लाके बैठाए गए हैं।
किस हिसाब से डमी कैंडिडेट हैं? हम ऑलरेडी फेडरेशन में हैं पिछले बारह साल से, तो डमी कैसे हो गए? हम 2000 सांसद जी के आने से पहले 2008 में बनारस कुश्ती संघ के अध्यक्ष थे। क्या सांसद जी का करीबी होना डमी कैंडिडेट हो गया? कि कोई गुनाह है क्या सांसद जी का करीबी होना?
तो दर्शकों, सुना आपने, आप लोगों का क्या कहना है सरकार के रवैये पर, इस निलंबन पर, sakshi malik के इस्तीफे पर, हमें जरूर लिख भेजें। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए next9political byte। धन्यवाद।